जय हिंद साथियों, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने YouTube channel NIOS online hub में। तो दोस्तों, यहाँ पर अप्रशिक्षित शिक्षकों के लिए एक बड़ी खबर आ रही है, जो भी Untrained है उसके लिए एक बड़ी खबर आ रही है। यहाँ पर एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन निकला हुआ है, जो कि बिहार सरकार जिला शिक्षा पदाधिकारी लखीसराय स्थापना शाखा पत्रांक संख्या आप दोस्तों देख सकते हैं, जो कि ये बिहार से ये जारी किया गया है और एक डेडलाइन दिया गया गया था कि 31 मार्च 2019 तक आपको जो है ट्रेंड होना है। अगर आप शिक्षित रहते हैं तो आप जो है किसी भी प्राइवेट या गवर्नमेंट या गवर्नमेंट एडेड स्कूल में पढ़ा नहीं सकते हैं। ये डेडलाइन दिया गया था और यहाँ पर आप देखेंगे उसी को लेकर एक जो है letter जारी हुआ है। यहाँ पर देख सकते हैं बिहार सरकार की तरफ से और आज के न्यूज़ में भी दिया गया है, जो कि इस वीडियो में आपको जानने को मिलेगा। तो दोस्तों वीडियो को अंत तक देखना, चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। तो यहाँ पर आप देखेंगे लिखा हुआ है बिहार सरकार जिला शिक्षा पदाधिकारी लखीसराय स्थापना शाखा, पत्रांक संख्या आप देख सकते हैं। प्रेषक जिला कार्यालय पदाधिकारी स्थापना जिला शिक्षा विभाग लखीसराय की तरफ से अपडेट किया गया है। यहाँ पर आप देखेंगे लिखा हुआ है सेवा में जिले के सभी नियोजन इकाई जिला लखीसराय। विषय आप देख सकते हैं इकतीस नौ दो हज़ार उन्नीस के बाद कार्यरत अपरिचित शिक्षकों के संबंध में। और ये देख सकते हैं ये letter जो है कब जारी हुआ है, बारह नौ दो हज़ार बीस के डेट में ये इसे जो है जारी किया गया है। और यहाँ पर प्रसंग देख सकते हैं, निदेशक प्राथमिक शिक्षा बिहार पटना के पत्रांक वन फोर डबल टू दिनांक बाईस दस दो हज़ार उन्नीस के संदर्भ में। यहाँ पर देख सकते हैं महाशय उपयुक्त विषय प्रसाधीन पत्र के संबंध में कहना है कि भारत सरकार के निर्देश अनुसार आरटीई की धारा 23 टू के संशोधन उपरांत निदेशक प्राथमिक शिक्षा बिहार पटना द्वारा निर्देशित किया गया था कि इकतीस तीन दो हज़ार उन्नीस तक डीएलएड प्रशिक्षित प्रदान किए जाने के बाद अर्थात एक चार दो हज़ार उन्नीस से किसी भी अप्रशिक्षित शिक्षकों को सेवा से कार्यरत नहीं रखा जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं, यानी जो भी एक अप्रैल 2019 से कोई भी Untrained सेवा दे रहे हैं तो उसके लिए यहाँ पर एक बुरी खबर है कि उसको से अब जो है सेवा से हटाया जा सकता है। अपरिचित शिक्षकों की सेवा में कार्यरत नहीं रखा जा सकता है एवं उन्हें सेवा मुक्त करने हेतु कार्रवाई प्रारंभ कर दी जाएगी। सुलभ संदर्भ हेतु निदेशक प्राथमिक शिक्षा बिहार पटना का संदर्भ पत्रांक वन फोर डबल टू दिनांक बाईस दस दो हज़ार उन्नीस इस पत्र के साथ जो है संलग्न है। अतः अनुरोध अतः उपरोक्त के संदर्भ में दिनांक इकतीस तीन दो हज़ार उन्नीस के पश्चात विद्यालय में कार्यरत अप्रशिक्षित शिक्षकों की सेवा समाप्त करने की दशा, दिशा में की गई है। कार्रवाई के संबंध में एक सप्ताह के अंदर संबंधित प्रखंड शिक्षा पदाधिकारी के माध्यम से प्रतिवेदन उपलब्ध कराना सुनिश्चित किया जाएगा। और यहाँ पर आप देखेंगे, ये जो है जिला कार्यालय पदाधिकारी स्थापना शिक्षा विभाग जो है, ये जो है जारी किया गया है लखीसराय से। यानी एक समय, एक सप्ताह का जो है समय यहाँ पर दिया गया है कि एक सप्ताह के अंदर संबंधित प्रखंड जितने भी Untrained है उसका जो है यहाँ पर सूची यानी जो है डाटा मांगा गया है कि जो भी Untrained है सेवा दे रहे हैं तो उसका जो है सेवा से हटाया जा सकता है, यहाँ पर नोटिस दे सकते हैं। और जो है पेपर में भी क्या अपडेट आया है चलिए देखते हैं। दोस्तों जैसा कि स्क्रीन पर आप देख पा रहे होंगे, अप्रशिक्षित रहे शिक्षकों का जुटाया जा रहा है ब्यूरो, यानी उसका जो है डाटा जो है मांगा जा रहा है। आप देख पा रहे होंगे जो भी अप्रशिक्षित हैं वो सेवा दे रहे हैं तो उसकी सेवा जो है मुक्त, यानी सेवा से उसे मुक्त किया जा सकता है। यहाँ पर देख सकते हैं बड़ी खबर आ रही है कि अप्रशिक्षित रहे शिक्षकों का जुटा जा रहा है ब्यूरो, और अभी मैंने ऑफिशियल letter भी आपको दिखाया। और ये पटना से ही अपडेट निकल के आ रही है कि अप्रशिक्षित शिक्षकों की सेवा खतरे में है, नौकरी जा सकती है। 31 मार्च 2019 के बाद भी जो शिक्षक अप्रशिक्षित रहे हैं उनकी सेवा समाप्त करने की तैयारी है। यानी जो भी ट्रेंड कर लिए उसके लिए गुड न्यूज़ है, उसकी सेवा समाप्त नहीं होगी, लेकिन जो Untrained नहीं किए हैं आज तक के डेट में तो उसे जो है सेवा से मुक्त किया जाएगा और उसका जो है ब्यौरा यानी डाटा मांगा जा रहा है। यहाँ पर देखेंगे लिखा हुआ है कि उनकी सेवा को समाप्त करने की तैयारी है, शिक्षा विभाग ऐसे शिक्षकों की सूची बनाने में जुट गया है। जल्द ही सभी जिलों के डीओ और डीपीओ स्थापना से अप्रशिक्षित शिक्षकों की सूची ली जाएगी। शिक्षा मंत्रालय ने 31 मार्च 2019 तक सभी अप्रशिक्षित शिक्षकों को प्रशिक्षित होने का अंतिम तारीख तय की थी। शिक्षा मंत्रालय ने सरकारी के साथ निजी स्कूलों के शिक्षकों के लिए अप्रशिक्षित होना अनिवार्य है। दोस्तों मैंने अभी आप लोग को बताया कि अगर आप गवर्नमेंट स्कूल में है या प्राइवेट में है तो आपके लिए मुसीबत खड़ी हो सकती है। अगर आप एक Untrained है, अभी तक अप्रशिक्षित शिक्षक हैं, आपकी सेवा समाप्त हो सकती है। शिक्षा मंत्रालय ने सरकारी के साथ निजी विद्यालय शिक्षकों के लिए अप्रशिक्षित होना अनिवार्य कर दिया था। राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय संस्थान NIOS से सेवारत शिक्षकों को डीएलएड प्रशिक्षित करने के लिए 18 माह का प्रशिक्षण कोर्स डिजाइन कराया था। जैसा कि दोस्तों आपको पता होगा कि 18 मंथ का कोर्स लाया गया था, जिसमें सरकारी विद्यालय के शिक्षक या प्राइवेट विद्यालय के शिक्षक जो Untrained थे वो, वो जो है इस कोर्स का लाभ उठाए हैं और वो एक ट्रेंड हुए हैं, लेकिन जो Untrained है उसकी सेवा जो है समाप्त हो सकती है। यहाँ पर जो न्यूज़ अपडेट निकल के आ रही है और ये कोर्स जो लाया गया था वो एन को जिम्मा दिया गया था। यहाँ पर आप देखेंगे 18 मंथ कोर्स जो है डिज़ाइन किया गया था। सरकारी स्कूल के साथ निजी स्कूलों शिक्षक भी, भी इस कोर्स के आधार पर प्रशिक्षित होने का मौका दिया गया था। यानी जो सरकारी स्कूल में पढ़ा रहे हैं उसको तो मौका मिला ही था, साथ में दोस्तों जो प्राइवेट स्कूल में पढ़ा रहे थे उसको भी ये मौका दिया गया था कि आप जो है 31 मार्च 2019 तक ट्रेंड हो सकते हैं और ये डेडलाइन दिया गया था। यानी 1 अप्रैल 2019 के बाद आप जो है अपनी सेवा नहीं दे सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं निजी विद्यालय को भी कोर्स के आधार पर प्रशिक्षित होने का मौका दिया गया। बिहार के प्रारंभिक स्कूल में लगभग चालीस हज़ार शिक्षकों ने प्रशिक्षण के लिए आवेदन किया था। तो यहाँ पर देख सकते हैं सिर्फ ये पटना का बात हो रहा है चालीस हज़ार। अगर बात करें N I S D L Ed से तो ढाई लाख गवर्नमेंट और प्राइवेट स्कूल मिला के दोनों शिक्षक मिला के जो है प्रशिक्षण लिया गया है, जो कि बिहार के में सबसे ज़्यादा शिक्षकों ने एन I S पर जो है इस पर प्रशिक्षण लिया है। तो दोस्तों जो भी अपडेट आएगा, अगर आप Untrained है तो नीचे में comment करके बताइएगा। अगर फिर भी ये आ, स्कीम आता है एन I S D L Ed की तरफ से कोई भी आ, फिर से होता है तो यहाँ पर आप लोग को अपडेट दी जाएगी। फिलहाल के लिए इतना ही अपडेट, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।